Bsc 1st year science के स्टूडेंट्स, आप सभी के लिए जो 14 मार्च को होने जा रहा है physics का फर्स्ट पेपर, इस पेपर में आपको कितने क्वेश्चन करने और कौन-कौन से क्वेश्चन करते हैं, करने हैं, वो सारे मैं आपको लेकर के आया हूँ। और मैंने बिल्कुल यूनिट वाइज आपके लिए प्रश्न पत्र तैयार किया है कि किस यूनिट से आपको कौन से क्वेश्चंस करने हैं, बस उनसे आपको बाहर नहीं जाना। आपके 50 में से आराम से आप 45 से 50 क्वेश्चन का टारगेट आप आराम से बना सकते हैं। इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन आपका नहीं होगा। बिल्कुल मैंने यूनिट वाइज क्वेश्चंस प्रिपेयर किए हैं, तो आप इसको ज़रूर देखें ताकि आपका 14 मार्च वाला बीएससी फर्स्ट ईयर का जो physics का mechanics वाला पेपर है, पार्टिकल रिजिड बॉडीज़ और कंटिन्यूस मीडिया, तो आप इसमें बहुत अच्छा कर पाएंगे। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगे, वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक ज़रूर करें, आप शेयर भी करें और चैनल जो है CMPC by KLP sir के नाम से है, आप उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो लीजिए अपन स्टार्ट करते हैं यूनिट वाइज आपके सारे क्वेश्चन जो कि आपको 14 मार्च से पहले प्रिपेयर करने हैं, इससे बाहर आपको जाना ही नहीं। तो यूनिट फर्स्ट के अंदर आप देखिए, मैंने बिल्कुल छोटे और बड़े सेक्शन फर्स्ट के लिए, मतलब पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी तीनों के लिए क्वेश्चन प्रिपेयर किए हैं। पहला क्वेश्चन है यूनिट फर्स्ट से कोणीय संवेग संरक्षण का नियम लिखना और शर्तें। दूसरा क्वेश्चन अपभू और उपभू यानी कि अपोजी और पेरिजी, इनके बारे में आपको प्रिपेयर करना है। पॉइंट्स और, और इन पॉइंट्स पर किसी कण का त्रिज्यीय वेग क्या है ये तैयार करना है। तीसरा क्वेश्चन ग्रहों की गति के केपलर नियम और को प्रिपेयर कर लेना है। ये आपके मेजर क्वेश्चन बनते हैं और स्मॉल बनते हैं। केंद्रीय बल और उनके उदाहरण, आभासी या छद्म बल, फिक्टिशियस फोर्स जिसको कहते हैं, प्रिपेयर करना है। फोकल्ट लोलक या दोलन, इसका दोलन काल वगैरह सब प्रिपेयर करना है। रेखीय संवेग संरक्षण का नियम बिल्कुल सिंपल पार्ट है, ये भी आपको प्रिपेयर करना है। फिर जो मेजर क्वेश्चन बनते हैं, कोरियोलिस बल, घूर्णी तंत्र में गतिशील पिंड पर कार्यरत कोरियोलिस फोर्स के लिए आपको सूत्र स्थापित करना। फिर क्षैतिज गतिशील कण पर कोरियोलिस बल का क्या प्रभाव पड़ता है और चक्रवात की उत्पत्ति को समझाना, इसी कोरियोलिस बल के बेस पर चक्रवात वालों को टॉपिक को समझाना है। दसवां क्वेश्चन, पृथ्वी पर ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर गतिशील पिंड पर कोरियोलिस बल की गणना कीजिए, इससे पिंड में कितना विस्थापन होगा। फिर ग्यारहवां क्वेश्चन है, एक स्थिर फ्रेम के सापेक्ष जेड अक्ष के परितः नियत कोणीय वेग से घूर्णी तंत्र में निर्देशांकों का रूपांतरण समीकरण स्थापित कीजिए। ये आपके जो मेजर क्वेश्चन है ये है, और ये स्मॉल पार्ट, ये छोटे वाले क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन इससे आप बाहर आपको नहीं जाना है।
फिर यूनिट फर्स्ट से आपके न्यूमेरिकल्स की बात करूं, यही न्यूमेरिकल आपको प्रिपेयर करने हैं। जैसे पहला कह रहा है एक स्थान पर अक्षांश तीस डिग्री एन है, नॉर्थ है, कितने समय में फौकॉल्ट लोलक का तल एक सौ अस्सी डिग्री घूम जाएगा। डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। आपके सारे क्वेश्चन आपको बुक के अंदर, आपके नोट्स के अंदर मिल जाएंगे। ऐसे ही दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, ये जो न्यूमेरिकल्स हैं आपको प्रिपेयर कर लेने हैं। ये सारे न्यूमेरिकल्स आपके कंप्लीट आपको मिल जाएंगे। एक बात मैं कहना चाहूँगा कि न्यूमेरिकल्स जो आएंगे या तो सेक्शन ए में छोटे वाले में आएंगे, जैसे ये वाला है फर्स्ट वाला, या फिर सेक्शन सी जो है आपके जो मेजर क्वेश्चन आएगा सेक्शन सी, जो उसमें आपको पांच क्वेश्चन में से कोई दो क्वेश्चन करने होंगे, तो उनमें पार्ट ए और पार्ट बी के साथ में न्यूमेरिकल्स बनेगा। तो ये न्यूमेरिकल्स जो हैं वो सेक्शन सी के अंदर आपको मिलेंगे। यूनिट सेकेंड की बात करें, physics first, first year BSc और यूनिट सेकेंड mechanics वाला पार्ट। सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है बाइनरी स्टार्स क्या है, युग्म तारा। ये प्रश्न पूछा ही जाता है, ध्यान रखना। और किसी अदृश्य तारे का द्रव्यमान कैसे ज्ञात करोगे जबकि दृश्य तारे का द्रव्यमान दे रखा हो, मास दे रखा हो। जीरो संवेग निर्देश फ्रेम क्या है। फिर तीसरा कह रहा है गुरुत्वीय स्व ऊर्जा यानी सेल्फ एनर्जी क्या है, किसी एक समान ठोस गोले के लिए इसका मान कैसे ज्ञात करें, ये प्रश्न मेजर बनेगा। फिर चौथा आपके गुरुत्वीय विभव के लिए लाप्लास और पॉइसन समीकरण डिराइव करना है। ये बस क्वेश्चन बनते ही है, इनसे बाहर जाते ही नहीं क्वेश्चन, ध्यान रखना। फिर पांचवा क्वेश्चन कह रहा है एक समान ऊर्ध्वाधर शंकु का द्रव्यमान केंद्र सेंटर ऑफ मास फाइंड करना है शंकु के लिए, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। फिर छठा क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, द्रव्यमान केंद्र फ्रेम और प्रयोगशाला निर्देशांक फ्रेम, लेबोरेटरी फ्रेम जो है उस पर प्रश्न पूछा है। इसमें प्रकीर्णन परिक्षेत्र का व्यंजक डिराइव करना है। और सातवां क्वेश्चन एक ठोस गोले द्वारा रदरफोर्ड प्रकीर्णन का वर्णन कीजिए। यूनिट सेकंड से आपको सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी तीनों के लिए यही क्वेश्चन रिपीट करना है, इससे बाहर आपको नहीं जाना है। फिर यूनिट सेकंड से न्यूमेरिकल्स की बात करें तो देखिए मैंने चार न्यूमेरिकल दिए हैं और ये चार न्यूमेरिकल आपको ठीक से प्रिपेयर करने हैं। इनमें से वो हो सकता है डिजिट्स चेंज कर दें, लेकिन क्वेश्चन का पैटर्न लगभग यही रहेगा, न्यूमेरिकल बिल्कुल इसी पर बेस्ड होंगे। फिर यूनिट थर्ड की बात करें physics फर्स्ट mechanics की, तो पहला क्वेश्चन देखिए प्रत्यास्थ और अप्रत्यास्थ टक्कर क्या है। दूसरा क्वेश्चन द्रव्यमान केंद्र फ्रेम में कणों की प्रत्यास्थ टक्कर की विवेचना करें। तीसरा क्वेश्चन रेखीय संवेग, कोणीय संवेग और ऊर्जा संरक्षण नियमों को सिद्ध करें। चौथा कह रहा है एक्सप्लेन करना है, शॉर्ट नोट्स में देना है, दृढ़पिंड, परिवर्तित द्रव्यमान जिसको अपन रॉकेट के लिए करते हैं खासतौर से, स्वतंत्रता की कोटि, डिग्री ऑफ फ्रीडम।
फिर पांचवा क्वेश्चन कह रहा है दृढ़ पिंड गतिकी के आयलर समीकरण को डिराइव करें। ये क्वेश्चन तो सबसे इंपॉर्टेंट है, हालांकि बस क्वेश्चन आपको यही प्रिपेयर करने हैं सारे। छठा क्वेश्चन प्रूव दैट एक सम्मुख प्रत्यास्थ टक्कर में टक्कर के बाद समान द्रव्यमान वाले कणों के वेग परस्पर बदल जाते हैं। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है एकदम ये टक्कर वाला। फिर सातवां, रॉकेट की गति हेतु आवश्यक सूत्र V T equal to V zero plus V log M zero upon M को डिराइव करना, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर आठवां क्वेश्चन कह रहा है द्रव्यमान केंद्र को डिफाइन करना और किसी पिंड के द्रव्यमान केंद्र के कोऑर्डिनेट्स, वेग और संवेग मोमेंटम के लिए आपको सूत्र स्थापित करना है, इसकी डेरिवेशन प्रिपेयर करनी है। तो ये आपको प्रिपेयर करना, ये खाली क्वेश्चन क्वेश्चन की बात है। फिर न्यूमेरिकल की अगर बात करें तो ये आपके मैंने दो न्यूमेरिकल्स खास तौर से प्रिपेयर किए हैं, आपको इनको ठीक से करके जाना है और इनसे जुड़े क्वेश्चंस आपको प्रिपेयर कर लेने हैं। जो न्यूमेरिकल्स इनसे जुड़े हुए हैं वो आपको प्रिपेयर कर लेने हैं। वो हो सकता है डिजिट चेंज कर दें या फिर कोई इसी के आसपास कोई क्वेश्चन वो चेंज कर दें, तो ये आपको ठीक से प्रिपेयर कर लेने हैं। फिर चलते हैं अपन फोर्थ यूनिट के अंदर, BSc physics first year paper, खासतौर से एमएलएसयू के लिए है ये। और पहला क्वेश्चन कह रहा मरोड़ी दृढ़ता की परिभाषा लिखिए और बेलन की मरोड़ी दृढ़ता के लिए व्यंजक व्युत्पन्न कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको अच्छी तरह से प्रिपेयर करके जाएं डायरेक्ट, ताकि जाते आपको एग्जाम में लिखना ही रहे। दूसरा क्वेश्चन कह रहा राइट शॉर्ट नोट्स त्रिपरमाणुक अणु का जड़त्व आघूर्ण। अब जब इसमें दो कंडीशन बनती है, जब तीनों परमाणु एक ही सरल रेखा में हो और जब वो तीनों सरल रेखा में नहीं हो, किसी एक के सापेक्ष दूसरों का जड़त्व आघूर्ण निकालना हो। तीसरा क्वेश्चन, प्रत्यास्थ स्थिरांकों में कोई दो समीकरण जिनमें इंटर रिलेशन को प्रूव करना आपको। फिर चौथा क्वेश्चन कह रहा है पॉइसन अनुपात की सीमांत मान लिमिटिंग वैल्यू फाइंड करनी है। फिर ये कह रहा है कि एक ठोस शाफ्ट की तुलना में उसी द्रव्यमान और समान लंबाई की खोखली शाफ्ट जो होती है वो अधिक मजबूत क्यों होती है, ये आपको प्रूव करना है। फिर पांचवा क्वेश्चन, बंकन आघूर्ण से क्या अभिप्राय है, बेंडिंग मोमेंट। दोनों सिरों पर आधारित तथा मध्य में भारित एक कैंटिलीवर के लिए अवनमन का सूत्र स्थापित कीजिए। यहाँ पर एक क्वेश्चन और बनता है, या दोनों सिरों पर भारित है, जबकि हो सकता है ये केवल एक सिरे पर भारित और एक सिरे पर कहीं पर ये आधारित है, तो उसके लिए भी वो पूछ सकता है, लेकिन खास तौर से ये क्वेश्चन आपको प्रिपेयर करना है। क्वेश्चन सिक्स कह रहा है वाई, के और ईटा क्या है। आपको मालूम है प्रत्यास्थता गुणांक से संबंधित सारे ये कांस्टेंट है और इनको आपको एक्सप्लेन करना है, साथ ही निम्न सूत्र स्थापित करना है। पहला कह रहा है y equal to nine eta k upon three k plus eta और बी वाला y equal to two eta one plus sigma. आपको यूनिट फर्स्ट में इनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं करना है, बस ये क्वेश्चन आपको प्रिपेयर कर लेना है। आप physics का बहुत अच्छा पेपर करके आएंगे, पचास में से पचास का टारगेट आपके बन जाएगा। फिर चलते हैं अपन न्यूमेरिकल की तरफ इसी यूनिट के।
न्यूमेरिकल्स मैंने केवल दो ही दिए हैं, लेकिन आपको इन्हीं से जुड़े न्यूमेरिकल्स प्रिपेयर करने हैं, ध्यान रखना। सारे ये प्रत्यास्था और उससे जुड़े न्यूमेरिकल है, कोणीय संवेग और इनसे, तो आप इनको अगर ठीक से कर लेंगे तो आपकी इनके आसपास वाले न्यूमेरिकल भी आप आराम से कर पाएंगे। इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं करना। और न्यूमेरिकल्स जो आएगा मैंने बता दिया, आपके न्यूमेरिकल सेक्शन सी में बनेंगे पार्ट बी के रूप में, मतलब दो, एक जो क्वेश्चन होगा वो दो पार्ट में होगा, सी वाला मेजर क्वेश्चन, तो उसमें से एक पार्ट तो थ्योरी का आएगा किसी डेरिवेशन का, और दूसरा आपके बी पार्ट जो न्यूमेरिकल का आएगा। फिर चलते अपन last unit five, physics first BSc first year. देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा पाइजोली इक्वेशन को डिराइव करना और इसका एजम्पशंस लिखना, पूर्व धारणाएं लिखना। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको ठीक से प्रिपेयर कर लें। दूसरा क्वेश्चन है राइट शॉर्ट नोट्स, धारा रेखी प्रवाह जिसको अपन स्ट्रीमलाइन फ्लो कहते हैं, रेनॉल्ड नंबर और इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी यानी सातत्य समीकरण। इसके अंदर वो टर्बुलेंट फ्लो भी डाल सकता है, तो थोड़ा देख लेना, विक्षिप्त प्रवाह होता ना वो। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है श्यानता गुणांक की परिभाषा लिखिए और इसकी यूनिट भी लिखिए। क्रांतिक वेग यानी क्रिटिकल वेलोसिटी की परिभाषा लिखकर वे सभी कारक यानी फैक्टर्स लिखने हैं जिन पर ये क्रिटिकल वेलोसिटी डिपेंड करती है। फिर चौथा क्वेश्चन मेजर क्वेश्चन बनेगा भैया, ये ये क्वेश्चन बिल्कुल बनेगा, आपको प्रिपेयर कर लेना है। ये रोटेटिंग विस्कोसिटीमीटर है, विस्कोमीटर है। घूर्णन श्यानता मापी द्वारा द्रव का श्यानता गुणांक ज्ञात करने की प्रायोगिक विधि का वर्णन कीजिए। ये प्रश्न आपको ठीक से प्रिपेयर कर लेना है पूरा, ताकि आपको जाते एग्जाम में लिखना ही रहे। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है स्टोक का नियम लिखकर सिद्ध कीजिए कि दो केश नलियों की त्रिज्या क्रमशः आर वन और are to और इनकी लंबाइयाँ एल वन और एल टू हो तो श्रेणीक्रम में जोड़ने पर इनमें रेट ऑफ फ्लो का जो फॉर्मूला होगा वेलोसिटी का, v बराबर pi rho upon eight eta L one upon R one four, ये आर वन है, plus L two upon R two four whole inverse. आपको ये क्वेश्चन प्रूव करना है। तो यूनिट पाँच में से आपके केवल ये क्वेश्चन बनते हैं, इनसे आपको बाहर नहीं जाना है। यही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इनको आप बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लें। अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये क्वेश्चन कर लेने के बाद में इस वीडियो को अंत तक देखने पर जिन जिन्होंने देख लिया है उनका ये पेपर बहुत अच्छा होगा। फिर अपन बात करते हैं न्यूमेरिकल की। इसके ये है क्वेश्चन फर्स्ट और क्वेश्चन टू। मैंने इसके अंदर दो न्यूमेरिकल लिए हैं। एक 25 सेमी लंबी और 1 एम एम आंतरिक व्यास वाली नली से द्रव पारे के 10 सेमी दाब के कारण बह रहा है। पहला क्वेश्चन पूछा है एक मिनट में प्रवाहित द्रव का आयतन कितना होगा। बी क्वेश्चन कह रहा है नली के अक्ष पर द्रव का वेग ज्ञात करें, जबकि ईटा आपके पास में 0.05 एस आई मात्रक है ना, ये एस आई मात्रक और पारे का घनत्व तेरह पॉइंट छः ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है एक लंबे बेलनाकार स्तंभ में वायु का वन सेमी त्रिज्याकार बुलबुला स्थिर वेग जीरो पॉइंट इक्कीस सेंटीमीटर पर सेकंड से ऊपर उठता है, द्रव का घनत्व चौदह सौ सत्तर किलोग्राम पर मीटर क्यूब है, तो इसका श्यानता गुणांक ज्ञात कीजिए। तो ये इस तरीके से आपके पाँच यूनिट के क्वेश्चंस बनेंगे, आपको बस इससे बाहर बिल्कुल नहीं जाना है। सारे क्वेश्चन लगभग इसी पैटर्न पे बनेंगे, आप आराम से इनको देख लें। मैं आपको एक 2016-17 वाला जो पेपर बताता हूँ, ये आपके पेपर है physics का 17 वाला, और देखिए आपके यूनिट वाइज जो क्वेश्चन बनते हैं इसके अंदर कोई विशेष बात नहीं है। आ, मैं सेक्शन सी की बात करूं तो सेक्शन सी के अंदर आप देखें, ये आपके सेक्शन सी है और 12 पहली यूनिट से ग्रह गति के केपलर का द्वितीय नियम पूछा, इसको स्थापित करना और साथ में न्यूमेरिकल, ये एक न्यूमेरिकल दिया है। फिर यूनिट सेकेंड से पूछा है ठोस गोले की गुरुत्वीय सौर ऊर्जा के लिए व्यंजक उत्पन्न कीजिए और साथ में इसका न्यूमेरिकल पूछा है। ये ऐसे ही चौदहवां क्वेश्चन है दृढ़ पिंड गति का आयलर समीकरण डिराइव करना और साथ में इसका न्यूमेरिकल सेक्शन सी का जो ऐसा बनेगा। पंद्रहवा क्वेश्चन जो दिया इसने प्रत्याशित स्थिरांकों के मध्य इंटर रिलेशन के लिए कोई भी दो समीकरण देना और उसके बाद में साथ में इसका एक सिंपल सा न्यूमेरिकल। फिर ये सोलहवां क्वेश्चन श्यानता गुणांक की परिभाषा, क्रांतिक वेग और कारक पूछे और साथ में इसका ये न्यूमेरिकल पूछा है। तो ये इस तरीके से आपको सेक्शन सी के क्वेश्चन बनेंगे। सेक्शन ए में आपको पता ही है, कोई विशेष बात नहीं है, आपको सब पता ही है। जनरल जो क्वेश्चन बनते हैं आप आराम से इनको कर सकते हैं। बाइनरी स्टार वगैरह है, ये न्यूमेरिकल्स हैं, ये आपके यूनिट पार्ट बी की यूनिट फर्स्ट है दो क्वेश्चन, यूनिट सेकंड से भी दो क्वेश्चन, यूनिट थर्ड से भी दो क्वेश्चन, आपको एक करना है कोई सा भी हर यूनिट से। और ये इसमें यूनिट फोर से दो क्वेश्चन, आपको कोई सा भी एक करना है। दसवीं यूनिट इसमें भी दो क्वेश्चन, दस और ग्यारह, कोई सी आपको एक करना है। और सेक्शन सी में आपके कुल कितने पाँच क्वेश्चन हैं, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह और सोलह। तो आपको इसमें से केवल दो क्वेश्चन करने हैं। साफ साफ इसके अंदर जो लिखा है ये पार्ट सी का 500 शब्दों में कोई दो क्वेश्चन करने हैं और 15 नंबर का है, आपको साढ़े सात का एक क्वेश्चन बनेगा सेक्शन सी का। तो ये आपके physics का पेपर है, इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। अगर आपने वीडियो को लास्ट तक देखा है तो श्योर आपके पेपर बहुत अच्छा होगा। अगर आपको ये पेपर का पैटर्न अच्छा लगे, आपको क्वेश्चन आपको लगे कि ये इंपॉर्टेंट है, तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें, आप वीडियो को शेयर भी करें और आप जो टेलीग्राम चैनल है CMPC के नाम से, आप उसको भी ज्वाइन कर लें ताकि आप, ताकि आप अपनी क्वेरी आप पूछ सकें, बात कर सकें और आप चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। थैंक्स।